Hello friends, this is Raj Yadav and welcome back to smart C G update. तो दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट है वन रक्षक भर्ती से रिलेटेड, यानी कि फॉरेस्ट गार्ड से की भर्ती से रिलेटेड। बहुत सारे कैंडिडेट का रोज़ ये कमेंट आता है, रोज़ ये सवाल आता है कि फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी कब आएगी, उस पर क्या प्रोसेस चल रहा है, ठीक है, क्या उसके लेटेस्ट अपडेट हैं। तो उससे रिलेटेड एक लेटेस्ट अपडेट आप लोगों के लिए आई है, एक बहुत ही बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए निकल करके सामने आई है न्यूज़पेपर के माध्यम से। तो क्या है ये पूरी अपडेट, पूरी डिटेल्स इस इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों के लिए लेटेस्ट अपडेट मैं लेकर के आता रहता हूं। जितने भी नए स्टूडेंट हैं यहां पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेट कर लेंगे, ताकि जब भी मैं वीडियोज़ अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो चलिए देखते हैं क्या है ये अपडेट। तो यहाँ पर आप हेडिंग देख सकते हैं कि वन रक्षक के तीन सौ पदों को वित्त की मंजूरी, पी सी एफ करेंगे मॉनिटरिंग। तो यहाँ पर वित्त की मंजूरी जो है तीन सौ पदों को मिल चुकी है और यहाँ पी सी एफ मॉनिटरिंग करने की बात की जा रही है पी सी एफ के द्वारा, पी सी सी एफ के द्वारा, ठीक है। तो ये लेटेस्ट न्यूज़पेपर की ये कटिंग है और यहाँ पर से जो है क्या अपडेट दिया गया है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। एक बार मैं आप लोगों के लिए पढ़ करके इसको सुना देता हूँ कि लंबे इंतजार के बाद वन विभागों में वन रक्षक के तीन सौ रिक्त पदों पर सीधी भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। तो इसका बिल्कुल प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। बहुत ही जल्दी इसकी वैकेंसी देखने को तो बिल्कुल जल्दी नहीं मिलेगी, बट जल्दी ही इसकी वैकेंसी आने वाली है। वित्त विभाग की मंजूरी के बाद वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग ने भर्ती प्रक्रिया के संचालन व मॉनिटरिंग के लिए आठ सदस्यीय कमेटी गठित कर दी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर यही बताया गया है कि वित्त विभाग की मंजूरी तो मिल ही चुकी है, इसके इसका नोटिस भी आप लोग देख देखे होंगे, पहले भी देख चुके होंगे। लेकिन इसके बाद जो है जलवायु और जलवायु परिवर्तन विभाग ने भी सदस्य की कमेटी यहाँ पर घोषित कर दी है, आठ सदस्यीय कमेटी यहाँ पर घोषित कर दी है। पी सी सी एफ राकेश चतुर्वेदी को समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। तो वहीं P C C F Anand Anita Anandi Anita Nandi chief chief conservator Rakesh Kallaje और भानु प्रताप सिंह, उसके बाद डिप्टी कंजर्वेटर श्रीनिवास राव तन्नेटी और असिस्टेंट कंजर्वेटर लोकनाथ पटेल को सदस्य बना बनाया गया है। तो इस तरह से यहाँ पर जो है आठ सदस्यीय टीम यहाँ पर जो है मॉनिटरिंग के लिए घोषित की गई है। इस संबंध में वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अपर अवर सचिव के पी राजपूत ने आदेश जारी कर दिया है। तो आदेश यहाँ पर जारी कर दिया गया है मॉनिटरिंग के लिए। पूरी तरह से मॉनिटरिंग करने के बाद आपकी वैकेंसी आपके सामने ला दी जाएगी। बता दें कि जुलाई दो हज़ार बीस के पत्र के अनुसार पुनरीक्षित भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो भर्ती प्रक्रिया भर्ती की जो प्रक्रिया है दोस्तों वो वो स्टार्ट हो चुकी है। बस आप लोगों के सामने जो है इसकी वैकेंसी आनी बाकी है। तो इसकी जो भी अप्रोप्रिएट जो है सिलेबस के अनुसार इसकी तैयारी आप लोग करते रहें। इसकी पूरी जो फिजिकल होनी है, जो रिटेन होना है, सारी तैयारी आप लोग रखें।
वैकेंसी आने के बाद तैयारी करना जो है बिल्कुल उचित नहीं होता है, तो जॉब उसी की लगेगी। यहाँ पर जितने कैंडिडेट जो हैं फॉरेस्ट गार्ड के वैकेंसी का वेट कर रहे हैं, जॉब उन्हीं की लगेगी जो अभी से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग अगर आपको इसमें जॉब चाहिए अभी से तैयारी करने में लग जाइए, उन कैंडिडेट का वेट मत कीजिए, ठीक है, उन वैकेंसी का वेट मत कीजिए कि वैकेंसी आने के बाद आपको तैयारी करनी होगी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, लाइक जरूर कर दीजिएगा एक बार, इससे क्या है उत्साह बना रहता है आप लोगों के लिए वीडियो लाने के लिए। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।